चलिए, स्वागत है सबका हमारी क्लास में। सभी को आदाब, अभिनंदन, नमस्कार, सत श्री अकाल। I hope सारे लोग बढ़िया हैं, सारे लोग मजे में हैं, बहुत ही अच्छे से सारे लोग पढ़ाई कर रहे हैं। हाँ जी, सभी को गुड आफ्टरनून, सभी को राधे राधे, जय श्री श्याम। बाबा श्याम की कृपा हमेशा आप पर बनी रहे। चलिए आज की बेटा क्लास स्टार्ट करते हैं और आज हम जो है वो अपनी क्लास स्टार्ट करेंगे। चैप्टर नंबर फोर से मैं स्टार्ट करूंगा, ठीक है। कल हमने बेसिक इंट्रोडक्शन किया था एसएम का, कुछ भी पढ़ा नहीं था। आज से हम स्टार्ट करने जा रहे हैं हमारी क्लास को और I hope सारे लोग हमारे साथ में कनेक्ट हो गए हैं, ठीक है, और सभी लोग अब पढ़ने के लिए तैयार हैं। चैप्टर फोर स्टार्ट करेंगे। चलिए आइए स्टार्ट करते हैं। तो डियर आज जो है वो चैप्टर नंबर फोर का लेक्चर वन है और जो चैप्टर फोर है I hope सारे लोगों ने, अ, सारे लोगों के पास इसका प्रिंट आउट है। प्रिंट आउट सभी लोगों ने इसका निकाल लिया है। होप सो कि सभी लोगों ने इसका प्रिंट आउट निकाल लिया है। Chapter number four corporate level strategies के बारे में हम पढ़ेंगे भाई, ठीक है। तो मैंने आपको कहा था आपको एसएम की डियर एक कॉपी भी बनानी है, उस कॉपी में मैं नोट करवाता जाऊंगा, आपको नोट्स लिखवाता जाऊंगा और जो चीजें मेरे को स्टडी मटेरियल से पढ़ानी है कि भाई एज it इसमें तो कोई दिक्कत ही नहीं है, वो मैं आपको स्टडी मटेरियल से पढ़ाता जाऊंगा। कॉपी में भी लिखेंगे हम और बहुत सारी चीजें आईसीएआई के स्टडी मटेरियल से भी पढ़ेंगे, ठीक है सर। तो देखिए आइए सबसे पहले आप जो है डियर एक काम करेंगे, अपनी जो कॉपी है उसमें सभी लोग एसएम की कॉपी अपने पास रखें। सारे लोग I hope table chair का यूज कर रहे हैं और सभी के हाथ में पेन है और कॉपी है। यदि ऐसा नहीं है तो जल्दी से आप इसको कर लें, ठीक है। तो सभी लोग अपनी कॉपी में हेडिंग डाल लें, strategic management chapter four. Hope so सभी लोगों ने कॉपी अपने हाथ में दे रखी है। चलिए आइए, तो चैप्टर नंबर चैप्टर फोर हम पढ़ेंगे। तो आप एक काम करें, चैप्टर फोर का हेडिंग डाल लें, corporate, corporate level, corporate level strategies. सभी प्यारे बच्चों ने हेडिंग डाली है, चैप्टर का नेम है Corporate Level Strategies. बेटा Corporate Level Strategies ICAI ने हमारे कह रखा है कि चार स्ट्रेटजीज को हम Corporate Level Strategies मानते हैं डियर।
चार स्ट्रेटजीज ऐसी हैं जिनको हम क्या मानते हैं, Corporate Level Strategies मानते हैं। कॉर्पोरेट लेवल का मतलब होता है कंपनी का डियर जो टॉप लेवल होता है उसको हम कॉर्पोरेट लेवल कहते हैं। और ये जो चार स्ट्रेटजीज हैं ये कंपनी का टॉप लेवल फॉर्म करता है, इसलिए इन चार स्ट्रेटजीज को हम Corporate Level Strategies कहते हैं। तो इन्हीं चार स्ट्रेटजीज के ऊपर हमको चर्चा करनी है आज के लेक्चर में और इस चैप्टर के अंदर। तो आप सारे लोग लिखेंगे, लिखो कॉर्पोरेट लेवल, सारे लोग लिखें भाई, कॉपी में लिखें corporate level strategies, corporate level strategies refer following, following four strategies. Dear चार स्ट्रेटजीज को हम Corporate Level Strategies कहेंगे। सर कौन-कौन सी चार स्ट्रेटजीज को कॉर्पोरेट लेवल स्ट्रेटजी कहेंगे? बस नीचे मैं लिख रहा हूं, नंबर वन है डियर, वो है स्टेबिलिटी स्ट्रेटजी। स्टेबिलिटी स्ट्रेटजी, सभी लोग अपनी स्पीड दुरुस्त रखेंगे बेटा, ठीक है, फास्ट लिखना है अपने को, स्टेबिलिटी स्ट्रेटजी। सेकंड है dear expansion strategy, expansion strategy, ठीक है। एंड थर्ड क्या है? थर्ड है रिट्रेंचमेंट, रिट्रेंचमेंट स्ट्रेटजी। थर्ड है रिट्रेंचमेंट स्ट्रेटजी एंड फोर्थ है कॉम्बिनेशन स्ट्रेटजी, कॉम्बिनेशन स्ट्रेटजी। बस ये चार स्ट्रेटजीज का ये चैप्टर है, ठीक है। इस चैप्टर के अंदर हमें ये चार स्ट्रेटजीज डियर पढ़नी है, stability, expansion, retrenchment and combination strategies, ठीक है। इनके बारे में डिटेल में हम पढ़ेंगे, इनकी कैरेक्टरिस्टिक्स, इनके क्या एडवांटेज हैं, डिसएडवांटेज, ये सब बातें पढ़नी है। अब आइए मैं बेसिकली आपको ये चारों स्ट्रेटेजी का एक बार मीनिंग बता देता हूं शॉर्ट में। सबसे पहले स्टेबिलिटी स्ट्रेटेजी पढ़ेंगे, एक बार उसको डिटेल में पढ़ने से पहले चारों स्ट्रेटेजीज का हम आपको मीनिंग बता देते हैं क्या है। सबसे पहले देखिए हम बात करते हैं किसकी, हमारी स्टेबिलिटी स्ट्रेटेजी की, ठीक है। तो डियर स्टेबिलिटी स्ट्रेटेजी क्या होता है? स्टेबिलिटी स्ट्रेटेजी के अंदर कंपनी क्या करती है, फोकस करती है बेटा, क्या करती है, फोकस करती है ऑन किस पे बेटा, current, current product and market पे ही कंपनी क्या करती है, फोकस करती है, कुछ नया करने की कोशिश नहीं करती, उसको हम स्टेबिलिटी स्ट्रेटेजी कहते हैं। जैसे गाइस क्या होता है, फॉर एग्जांपल एक कंपनी है, ठीक है, उसका प्रोडक्ट बहुत अच्छा खासा बिक रहा है, ठीक है। अब वो सोचती है कि भाई मेरा ये जो लेवल है मेरे को मेंटेन रखना है, ठीक है। अब मुझे जो है वो उसको ऐसा लगता है कि अब ग्रोथ की अपॉर्चुनिटी नहीं है, अब तो हो सकता है कि नए टेक्नोलॉजी वाले प्रोडक्ट्स आ जाएं तो कहीं मेरा मार्केट डिक्लाइन नहीं हो जाए, ठीक है। तो इसलिए स्टेबिलिटी स्ट्रेटेजी के अंदर क्या करता है कंपनी, करंट प्रोडक्ट और करंट मार्केट पे ही जनरली फोकस करता है, उसको हम स्टेबिलिटी स्ट्रेटेजी कहते हैं। जैसे मान लीजिए मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं, सपोज करो होंडा है। होंडा बेटा क्या करती है, सिर्फ और सिर्फ, ध्यान से सुनिए, हाँ, इनोवेशन में बिलीव नहीं करती, इनोवेशन में बिलीव करती है नहीं करती वो भी देखेंगे। होंडा जो है मान लीजिए क्या कर रही है, सिर्फ एक प्रोडक्ट बना रही है, सपोज करो जिसका नाम है एक्टिवा, मैं आपको जस्ट एग्जांपल दे रहा हूं। तो हम कहेंगे होंडा क्या कर रही है, स्टेबिलिटी स्ट्रेटेजी फॉलो कर रही है। क्योंकि आप देखिए, अब आप बोलोगे सर एक्टिवा में तो इनोवेशन भी करती रहती है वो नया नया, बेटा स्टेबिलिटी में क्या होता है कि ऐसा नहीं है कुछ नहीं करते हैं, उसमें थोड़ा थोड़ा इंप्रूवमेंट भी करते हैं अपन टाइम के साथ साथ, ठीक है, लेकिन प्रोडक्ट को चेंज नहीं करते हैं। ऐसा नहीं कि कोई दूसरा प्रोडक्ट लेकर आ गए, कंपनी केवल existing current product current market पे ही फोकस करती है बस इसके अंदर, ठीक है, न्यू प्रोडक्ट्स में नहीं जाती है, तो हम कहते हैं स्टेबिलिटी स्ट्रेटेजी है। फॉर एग्जाम्पल एक कंपनी जो है वो चार तरह के प्रोडक्ट बना रही है सालों से, नया प्रोडक्ट नए तो लेकर आ रही है, नए नए अपने एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट को खत्म कर रही है, तो वो हम कहेंगे स्टेबिलिटी स्ट्रेटेजी है। एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट एग्जिस्टिंग मार्केट पे फोकस कर रही है। डियर एक्सपांशन स्ट्रेटेजी क्या होती है बेटा, आजकल के जितने भी बिजनेसमैन हैं ये सभी एक्सपांशन स्ट्रेटेजी फॉलो करते हैं। एक्सपांशन स्ट्रेटेजी की हम बात करें तो एक्सपांशन स्ट्रेटेजी में कंपनी एग्जिस्टिंग बिजनेस के साथ साथ जब न्यू बिजनेस न्यू प्रोडक्ट्स भी ऐड करती है अपने पोर्टफोलियो के अंदर, वो एक्सपांशन स्ट्रेटेजी है। जैसे मुकेश अंबानी रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड आए दिन नया नया प्रोडक्ट वो लॉन्च करते रहते हैं। जैसे टेलीकॉम सेक्टर में आ गए, अभी उसको बिग बाजार को परचेज कर लिया तो एफएमसीजी सेक्टर में भी रिलायंस उतर गया, तो वो एक्सपांशन स्ट्रेटेजी है। सर एक्सपांशन स्ट्रेटेजी में तो रिस्क बहुत होती है, बेटा रिस्क है तभी इश्क है, ठीक है, क्योंकि रिस्क है तो पैसा भी है वहां पर। तो आजकल के जो बिजनेसमैन हैं वो सारे एक्सपांशन स्ट्रेटेजी फॉलो करते हैं। एंड उसके बाद में हम बात करते हैं डियर, ये रिट्रेंचमेंट स्ट्रेटेजी क्या होती है सर? रिट्रेंचमेंट का मतलब होता है कि आप अपनी कंपनी में बहुत, जैसे मान लीजिए सपोज करो मारुति सुजुकी, उसके पास में आठ दस गाड़ियां हैं, ठीक है, ऑल्टो भी है, बलेनो भी है, स्विफ्ट भी है, सियाज भी है, ब्रीजा भी है, ऐसे बहुत सारी गाड़ियां हैं। किसी वन और मोर प्रोडक्ट को कंपनी अब अपने पोर्टफोलियो से हटा दे रही है, उसका प्रोडक्शन नहीं करेंगे, तो हम कहेंगे रिट्रेंचमेंट, छंटनी, प्रोडक्ट को हम निकाल रहे हैं, वो रिट्रेंचमेंट स्ट्रेटेजी है। और डियर कॉम्बिनेशन स्ट्रेटेजी क्या होता है? कॉम्बिनेशन स्ट्रेटेजी की देखिए मैं बात करूं तो कॉम्बिनेशन स्ट्रेटेजी के अंदर क्या होता है, कॉम्बिनेशन स्ट्रेटेजी में जब ये तीनों स्ट्रेटेजियां कंपनी एक साथ यूज करती हैं तो उसको हम कहते हैं कि कंपनी कॉम्बिनेशन स्ट्रेटेजी फॉलो कर रही है। सर ऐसे कैसे होता है? बिल्कुल ऐसे होता है, जैसे मान लीजिए हम बात करते हैं मारुति सुजुकी की, तो मारुति सुजुकी देखिए क्या कर रही है, स्विफ्ट के केस में स्टेबिलिटी स्ट्रेटेजी फॉलो कर रही है। स्विफ्ट और डिजायर के केस में और ऑल्टो के केस में आप देखो क्या कर रही है, स्टेबिलिटी स्ट्रेटेजी फॉलो कर रही है कि एक बहुत सालों से उसी प्रोडक्ट पर फोकस कर रही है। और साथ ही साथ मान लीजिए नया प्रोडक्ट लॉन्च किया, बलेनो जो है वो उसी टाइम पे लॉन्च किया, तो वो एक्सपेंशन स्ट्रेटजी भी सेम टाइम पे फॉलो कर रही है। अच्छा, सेम टाइम पे ही कंपनी बताओ क्या कर रही है, मारुति 800 का रिट्ज का प्रोडक्शन करना बंद कर रही है, तो वो रिट्रेंचमेंट स्ट्रेटजी भी सेम टाइम पे फॉलो कर रही है। तो जब ये तीनों स्ट्रेटजी अलग-अलग प्रोडक्ट में अलग-अलग तरह की स्ट्रेटजी हम लगा रहे हैं तो वो कॉम्बिनेशन स्ट्रेटजी होता है, ठीक है। ये तो बेसिक मीनिंग था जो डियर मैंने आपको बता दिया इन चारों स्ट्रेटजीज का, ठीक है। अब वन बाय वन हम सबकी डिटेल में चर्चा करेंगे, ठीक है। चलिए आइए, सभी लोग मेरे साथ पढ़ने के लिए तैयार होंगे। अब सारे लोग कॉपी में हेडिंग डालें, नंबर वन वापस से स्टेबिलिटी स्ट्रेटजी, ठीक है। स्टेबिलिटी स्ट्रेटजी, स्टेबिलिटी स्ट्रेटजी बेटा, स्टेबिलिटी स्ट्रेटजी में टोटल हमको चार टॉपिक्स पढ़ने हैं, बस चार टॉपिक पढ़ेंगे फिर एंड हो जाएगा, ठीक है। तो आप सारे लोग स्टेबिलिटी स्ट्रेटजी में लिखो, लिखेंगे in this strategy, in this strategy, in this strategy there are, there are following, there are following four topics. इस स्ट्रेटजी में टोटल कितने टॉपिक हैं डियर? चार टॉपिक्स हैं, ठीक है। इस स्ट्रेटजी के अंदर टोटल कितने टॉपिक्स हैं? चार टॉपिक है। चलो आइए, सबसे पहला टॉपिक है मीनिंग ऑफ स्टेबिलिटी स्ट्रेटजी। हम मीनिंग पढ़ेंगे सबसे पहले, meaning of stability strategy. Meaning की हम बात कर रहे हैं कि भाई स्टेबिलिटी स्ट्रेटजी का देखिए क्या मीनिंग है, ठीक है। तो ध्यान रखना है, स्टेबिलिटी स्ट्रेटजी में कंपनी दो चीजें, जो दो चीजों पर फोकस करती है बेटा, ठीक है। यही दो चीजों पर फोकस करती है तो ऐसा माना जाता है कि कंपनी स्टेबिलिटी स्ट्रेटजी फॉलो कर रही है। सर वो दो चीजें कौन-कौन सी है, चलिए आइए पहले लिखते हैं फिर अपन समझेंगे उसको। तो लिखो स्टेबिलिटी स्ट्रेटजी, लिखो इसमें stability strategy, stability strategy involve following two things. Stability strategy में ये दो चीजें इन्वॉल्व होती हैं बेटा, कौन-कौन सी देखिए। नंबर वन लिखो आप, in this case, in this case company, company focus, company focus on existing, existing product comma existing market, existing market and existing business, Existing product, existing market and existing business. इस स्ट्रेटेजी में कंपनी डियर क्या करती है, एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट, एग्जिस्टिंग मार्केट और एग्जिस्टिंग बिजनेस पे फोकस करती है, ठीक है। एंड लगा के सेकंड लिखो, एंड सेकंड जो इसमें जो चीज इन्वॉल्व होती है वो लिखो, company, company also, company also focus on improving, company also focus on improving functional, functional efficiency of its products. Company also focus on improving functional efficiency of its products. तो डियर दो चीजें इन्वॉल्व होती हैं स्टेबिलिटी स्ट्रेटेजी में। सबसे पहले है कि company existing product, existing market और एग्जिस्टिंग बिजनेस पे फोकस करती है, बट साथ ही साथ उसकी जो फंक्शनल एफिशिएंसी है उसको बताओ क्या करती है, इंप्रूव भी करती है। तो हम कहते हैं कंपनी स्टेबिलिटी स्ट्रेटेजी फॉलो कर रही है। जैसे डियर बजाज कंपनी है, उसकी एक बहुत ही सबसे फेमस बाइक, आज तक की जो सबसे फेमस बाइक है उसका नाम है बेटा पल्सर, ठीक है। पल्सर में, पल्सर के केस में कंपनी स्टेबिलिटी स्ट्रेटेजी फॉलो कर रही है कि बहुत सालों से लगातार एक प्रोडक्ट पे फोकस किया जा रहा है, उसी मार्केट में, इंडिया के मार्केट में बेचा जा रहा है, लेकिन ऐसा नहीं है कि ऐसा कुछ भी नहीं कर रहे। आज से 10 साल पहले जो पल्सर का मॉडल आता था, क्या आज भी वैसा ही आता है, या उस प्रोडक्ट की फंक्शनल एफिशिएंसी इंप्रूव हो चुकी है, उसका डिजाइन इंप्रूव हो चुका है, उसका माइलेज इंप्रूव हो चुका है, उसका लुक इंप्रूव हो चुका है, बिल्कुल वो लुक, माइलेज सारी चीजें इंप्रूव हो चुकी है। तो इसलिए हम कहते हैं स्टेबिलिटी स्ट्रेटेजी में ऐसा नहीं कि हाथ पे हाथ रख के बैठ जाओ, कुछ भी नहीं करो। इसमें company existing product, market, business पे फोकस करती है, बट उस एक नया प्रोडक्ट जन नहीं लेके आती है, बट कंपनी क्या करती है, वो जो एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट है उसकी फंक्शनल एफिशिएंसी को इंप्रूव करती है। तो डियर हम कहते हैं कि कंपनी स्टेबिलिटी स्ट्रेटेजी फॉलो कर रही है। जैसे मैं आपको एक और एग्जांपल देता हूं, एप्पल जो है वो बेटा आईफोन के केस में आप बताइए स्टेबिलिटी स्ट्रेटेजी फॉलो करता है या नहीं करता? यस, क्योंकि एप्पल क्या कर रहा है, एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट पे, एग्जिस्टिंग मार्केट बिजनेस पे ध्यान दे रहा है, और साथ ही साथ अब जैसे नया आईफोन का वर्जन लॉन्च कर रहा है तो है तो पुराना ही प्रोडक्ट ना वो, लेकिन उसकी जो फंक्शनल एफिशिएंसी है, नया जो है वो मॉडल आया तो पुराने वाले के कंपैरिजन में उसमें और कुछ अच्छे फंक्शंस होंगे, ठीक है, उसकी फंक्शनल एफिशिएंसी को कंटिन्यूअस इंप्रूव करती है, उसी को डियर बताइए हम क्या कहते हैं, स्टेबिलिटी स्ट्रेटेजी कहते हैं। जैसे हम और एग्जांपल लेते हैं, होंडा एक्टिवा का एग्जांपल लेते हैं, तो बताइए होंडा एक्टिवा के रिलेशन में, ठीक है, होंडा एक्टिवा के रिलेशन में बेटा एक सॉरी एक्टिवा के रिलेशन में कौन सी स्ट्रेटेजी फॉलो कर रहा है? स्टेबिलिटी की। कंटिन्यूअसली एक ही आप सेम प्रोडक्ट पे फोकस कर रहे हो और साथ ही साथ उस, ऐसा नहीं है कुछ भी नहीं कर रहे हो, उसकी फंक्शनल एफिशिएंसी की उसका लगातार माइलेज इंप्रूव हो रहा है, ठीक है। तो three G, four G, M G Activa, ठीक है, ऐसा बोल रहे हैं। हाँ बेटा, तो वही अपन बोलते हैं कि आपका स्टेबिलिटी स्ट्रेटेजी का एग्जाम्पल है। स्टेबिलिटी स्ट्रेटेजी देखिए जनरली कब फोकस करती है कंपनी, कंपनी को जैसे मान लीजिए कोई कंपनी है, उसके जो भी प्रोडक्ट हैं, सपोज करो दो तीन प्रोडक्ट में डील करती है, उसको लगता है यार इस प्रोडक्ट में अब और कोई नया प्रोडक्ट मैं नहीं लेके आना चाहती, बस मैं इस, इस चीज में टॉप पे हूं, मैं ये दो तीन प्रोडक्ट ही बेचना चाहती हूँ, बस इन्हीं को मैं बेचूं। हाँ मार्केट में इस प्रोडक्ट में कोई अपडेशन हो रहा है, कोई टेक्नोलॉजी नहीं आ रही है, तो वो मैं अपग्रेड करती रहूं, इसमें फंक्शनल इंप्रूवमेंट मैं करती रहूं, तो उसी को डियर हम क्या कहते हैं, स्टेबिलिटी स्ट्रेटेजी कहते हैं, ठीक है। I hope सबको मेरी बात समझ में आ गई होगी। स्टेबिलिटी स्ट्रेटेजी में दो चीजें इन्वॉल्व होती हैं कि एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट, एग्जिस्टिंग मार्केट और एग्जिस्टिंग बिजनेस पे फोकस करती है, और साथ ही साथ कंपनी बताओ क्या करती है, जो एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट्स हैं उसकी फंक्शनल एफिशिएंसी को इंप्रूव करने की कोशिश करती है। चलिए और मैं आपको एग्जांपल देता हूं बेटा, भारत की एक बहुत बड़ी कंपनी है हिंदुस्तान यूनिलीवर लिमिटेड, जो एफएमसीजी की हमारी सबसे बड़ी कंपनी है, और मेरे हिसाब से भारत में शायद ही कोई ऐसा व्यक्ति होगा जिसने हिंदुस्तान यूनिलीवर लिमिटेड का प्रोडक्ट यूज नहीं किया होगा। Lux, Lifebuoy, Liril, Pears, Rexona, Wheel, Surf Excel, Pond's, Lakme, Fair and Lovely, ये सारे प्रोडक्ट्स जो हैं वो एचयूएल के। बेटा मैं एचयूएल का जो है वो मार्केटिंग मैनेजर नहीं हूं, तो आप बताओ एचयूएल क्या कर रही है कि एग्जिस्टिंग वही जो प्रोडक्ट चले आ रहे हैं लंबे समय से उसी पे ध्यान दे रही है बस, लेकिन ऐसा नहीं है कुछ भी नहीं कर रहे हैं। बताओ time to time functional efficiency क्या करती है, इंप्रूव करती है कि उसका कुछ पैकेजिंग सुधार दिया, कुछ और अच्छा उसको डिजाइन दे दिया, ठीक है, तो उसी को हम कहते हैं आपका स्टेबिलिटी स्ट्रेटेजी। जैसे हिंदुस्तान यूनिलीवर लिमिटेड लक्स भी बनाती है, लाइफबॉय भी आपको पता उसी का है, लिरिल भी उसी का है, पियर्स भी उसी का है, रेक्सोना भी उसी का है। ये सोप बेटा लगातार इन्हीं सोप पे फोकस कर रही है, ठीक है। लेकिन आप बताओ आज से आपने दस साल पहले का लक्स देखा है, लाइफबॉय देखा है, आज के लक्स लाइफबॉय में चेंज है या नहीं है? बिल्कुल चेंज है। तो वो फंक्शनल एफिशिएंसी कंटिन्यूअस इंप्रूव कर रही है, that is called stability strategy. I hope guys आप सब लोगों को स्टेबिलिटी स्ट्रेटेजी का मीनिंग समझ में आ गया है। सभी लोग बताएं भाई बात सबको समझ में आई या नहीं आई, कमेंट करके। हाँ जी, सारे लोग हमारे साथ इंटरेक्शन रहेंगे। प्रांजल, तनु, अनुकृति, हर्षित, विनीता, रोहन, हिमांशी, सभी लोग यस ओके डन कह रहे हैं। चलिए जी ओके ओके कह रहे हैं। चलिए जी भाई ओके जी ओके, आइए आगे चलते हैं। तो मीनिंग सबको क्लियर हो गया। चार टॉपिक्स आएंगे डियर स्टेबिलिटी स्ट्रेटेजी के अंदर। अब देखो अपन जो है वो बी नेक्स्ट जो टॉपिक पढ़ेंगे बेटा, ये नेक्स्ट टॉपिक आपको पता है ट्रू फॉल्स में आता है, आईसीआई इसको करेक्ट इनकरेक्ट में पूछता है, ठीक है।
आपके मन में आएगा सर आप मॉड्यूल से नहीं पढ़ाओगे क्या हमें आईसीआई के? बेटा मॉड्यूल से ही पढ़ाऊंगा मैं आपको ज्यादातर चीजें, ठीक है, और जो नहीं पढ़ाऊंगा वो भी बोलूंगा कि देखो ये ऐसा ऐसा इस मॉड्यूल से ही अपन बेस बनाएंगे, ठीक है, क्योंकि मॉड्यूल रेफर करना बहुत जरूरी है। उसका कारण भी है बेटा, क्योंकि फिर कहीं ना कहीं बच्चा बाद में जाके उसको पढ़ता है, फिर उसको समझ में नहीं आता है कि ये मॉड्यूल में क्या लिखा हो, तो बेस मॉड्यूल ही रखेंगे अपन, ठीक है, उसी सीक्वेंस में वैसे ही चलेंगे। चलिए अभी सेकंड टॉपिक हम देख रहे हैं, वो आप हेडिंग डालो कि ऐसा एग्जाम में क्वेश्चन आता है, stability, stability strategy, stability strategy is do nothing strategy, stability strategy is do nothing strategy. हाँ जी, सभी बच्चे बताएं, आपको एग्जाम में ऐसा क्वेश्चन आता है, stability strategy is do nothing strategy, आप बताओ ये स्टेटमेंट करेक्ट है इनकरेक्ट है, और यदि और अपना साथ में कमेंट भी करो, ऐसा तीन मार्क्स में क्वेश्चन पूछते हैं। चलिए सभी बच्चों का मेरे पास जवाब आ रहा है, आकांक्षा, रितिका, दिव्यांशु, अक्षत, जानवी, आयुषी, हर्षित, गीतांशी, सभी लोग कह रहे हैं फॉल्स है। बिल्कुल सही जवाब दिया है आपने, क्योंकि माना कि स्टेबिलिटी स्ट्रेटेजी में हम एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट पे, एग्जिस्टिंग बिजनेस पे फोकस करते हैं, बट ऐसा नहीं है हाथ पे हाथ रख के बैठ जाते हैं। जैसे आप एप्पल का आईफोन देख लो, होंडा का एक्टिवा देख लो, मारुति की स्विफ्ट या डिजायर देख लो, आप हिंदुस्तान यूनिलीवर लिमिटेड के लक्स लाइफबॉय देख लो, माना कि एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट पे फोकस कर रहे हैं, बट उसमें फंक्शनल एफिशिएंसी भी टाइम टू टाइम इंप्रूव कर रहे हैं, मार्केट का जो एनवायरनमेंट है उसके अकॉर्डिंग हम प्रोडक्ट को चेंज कर रहे हैं। सो हम ये कहेंगे stability strategy is not a do nothing strategy, ठीक है। तो आप इसमें आप लिखेंगे, लिखिए ये स्टेटमेंट क्या ऐसा लिख दो फॉल्स, फॉल्स, और आगे लिखो because, because company, company continuously, continuously, continuously improve the functional efficiency, functional efficiency of its existing products and businesses. Existing products और businesses का continuously functional efficiency improve करती है। तो दो टॉपिक सबको समझ में आ गए होंगे भाई सभी को। अब सी वाला टॉपिक आप हेडिंग डालो जो इंपॉर्टेंट भी है, वैसे तो सारी चीजें इंपॉर्टेंट है, वो लिखो आप। कैरेक्टरिस्टिक्स, डियर लिखो characteristics of Stability, characteristics of stability strategy. हाँ जी, सभी बच्चे हेडिंग डालेंगे कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ स्टेबिलिटी स्ट्रेटजी। और ये टॉपिक मैं पढ़ाऊंगा आपको आईसीएआई के मॉड्यूल से, क्योंकि आईसीएआई के मॉड्यूल में एकदम क्रिस्टल क्लियर बातें लिखी हुई हैं, आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। अच्छा सर, आईसीएआई के मॉड्यूल में कौन से पेज पे है? तो बेटा पेज नंबर 4.6 पे। आप एक काम करो, इस तरह से लिख लेना, इसके आगे लिख लेना ऐसे रेफर, ऐसे लिखो रेफर पेज नंबर, ठीक है। आपको समझ में आ जाएगा स्टाइल दो तीन क्लास में कि किस तरह से पढ़ाएंगे सर हमें। Page number 4.6 of ICAI module, ICAI module से ही आपको कैरेक्टरिस्टिक्स पढ़नी है स्टेबिलिटी स्ट्रेटेजी की। तो I hope सारे प्यारे लोग तैयार हैं हमारे साथ स्टेबिलिटी स्ट्रेटेजी के कैरेक्टरिस्टिक्स आईसीएआई मॉड्यूल से पढ़ने के लिए, ठीक है। चलिए आइए आईसीएआई मॉड्यूल में 4.6 पे आ जाओ भाई, कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ स्टेबिलिटी स्ट्रेटेजी। देखिए आप यहाँ पर इन्होंने टोटल आपके कितना कैरेक्टरिस्टिक्स बताया हुआ है, 9 कैरेक्टरिस्टिक्स मेरे हिसाब से इन्होंने एक दो चलिए 8 कैरेक्टरिस्टिक्स है क्या? हाँ भाई चलिए, सबसे पहला, पहला और दूसरा कैरेक्टरिस्टिक्स तो डियर मीनिंग का ही है, सेम टू सेम मीनिंग का है। अच्छा एक चीज मैं आपको और बता देना चाहता हूं बेटा, क्या होता है लॉ जो होता है, ऑडिट होता है, वो एक तरह से लॉ होता है, वहां पे अपने को शब्द चेंज नहीं कर सकते अपन। लेकिन ये कोई लॉ नहीं है, इकोनॉमिक सब्जेक्ट आपका एसएम हो गया, ईआईएस हो गया, यहां पर अपन थोड़ा बहुत वेरिएशन करें तो चल सकता है, because यहां पर इंटरप्रिटेशन चेंज हो जाए वैसा कुछ नहीं होता है, ठीक है। हाँ पूरा चेंज नहीं करें बट यहां पर और आपको जो है वो चेंज करते हो तो चल सकता है। तो देखिए सबसे पहले तो आपको पता है दो पॉइंट तो आपके सेम टू सेम मीनिंग वाले हैं। मीनिंग में आपको बताया था स्टेबिलिटी स्ट्रेटेजी में कंपनी क्या करती है, स्टेज विद सेम बिजनेस के साथ सेम प्रोडक्ट और मार्केट के साथ फोकस करती है, सेम लेवल ऑफ एफर्ट्स को मेंटेन करती है सबसे पहले तो, ठीक है। और साथ ही साथ कंपनी का इंडेवर फोकस जो होता है वो किस पर होता है, फंक्शनल एफिशिएंसी को इंक्रीज करने पर, कि हमारे अपने रिसोर्सेज को बेटर तरीके से डिप्लॉय करते हुए अपनी एफिशिएंसी को इंप्रूव करना होता है। I hope दो कैरेक्टरिस्टिक्स तो सेम टू सेम वैसी है जो अपना मीनिंग वाला था। समझ में आ गया क्या सबको? सर हाँ बिल्कुल हमें समझ में आ गया। अब देखिए नेक्स्ट पढ़ रहे हैं भाई, अब देखो थर्ड एक बार लौट के आएंगे लास्ट में अपन। फोर्थ है it is safe strategy. Safe strategy है बेटा, देखो एक्सपांशन में रिस्क ज्यादा है या नहीं है। मुकेश अंबानी जो स्ट्रेटेजी फॉलो करता है कि आए दिन नए नए बिजनेस जो करता है, कभी टेलीकॉम का बिजनेस कर रहा है वो, ठीक है, कभी एफएमसीजी में आ गया अब, और आने वाले टाइम में बोल रहा है कि वो ये आपका जो इन्फोसिस है, विप्रो है, टेक्नोलॉजी वाले IT company भी बनाना चाहता है वो रिलायंस को, ऐसा सुनने में आ रहा है। तो वहां पर रिस्क बहुत ज्यादा है, रिस्क है लेकिन बेटा इश्क भी है वहां पे। लेकिन आप बताओ स्टेबिलिटी स्ट्रेटेजी में, ठीक है भाई, जो प्रोडक्ट चल रहे हैं, जो बिजनेस चल रहा है उसी को चलने दो, तो it is a safe strategy, ये सेफ स्ट्रेटेजी है बेटा, that maintains status quo. Status quo मतलब आपकी प्रेजेंट जो सिचुएशन है उसको बनाए रखती है बस ये। अच्छा नेक्स्ट है it does not warrant much of fresh investment. बताओ सारे लोग इस बात से एग्री करते हो या नहीं करते कि it does not warrant much of fresh investment, इसमें ज्यादा इन्वेस्टमेंट की जरूरत नहीं होती है। अब बेटा एक बात बताओ, यदि मान लीजिए आप न्यू बिजनेस करोगे, एक्सपांशन करोगे, अब सपोज करो मुकेश अंबानी ये कहता है, रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड ये कहती है हम ऑटो सेक्टर में भी जाएंगे, हम गाड़ियां भी बनाएंगे, हम कार्स भी बनाएंगे, तो भैया अब उसमें तो सारे नए एम्प्लॉइज लाओ, सारा मैनेजर लाओ, पूरा सेटअप करो आप, ठीक है, कितना ज्यादा इन्वेस्टमेंट होगा। लेकिन बेटा आप स्टेबिलिटी स्ट्रेटेजी फॉलो कर रहे हो, तो जैसे स्टेबिलिटी स्ट्रेटेजी आईफोन, आपने नया वर्जन आईफोन का बना रही है एप्पल, तो क्या उसको ज्यादा इन्वेस्टमेंट की जरूरत पड़ेगी? नहीं, उसमें थोड़ा बहुत अपडेशन हुआ है तो थोड़ा बहुत ही उस हिसाब से इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा। It does not warrant much of fresh investment. I hope guys आपको बातें समझ में आ रही हैं, ठीक है। हाँ जी बिल्कुल बेटा, चलिए सभी लोग यस कह रहे हैं। अच्छा उसके बाद में इसमें लिखा हुआ है the risk involve in this strategy is less. Obvious सी बात है, आप खुद बताओ, सपोज करो बेटा आप स्टेबिलिटी स्ट्रेटेजी फॉलो कर रहे हो, आप जो है वो टेक्सटाइल का बिजनेस कर रहे हो, सपोज करो, ठीक है, टेक्सटाइल का केवल बिजनेस कर रहे हो और आप उसी में ही ध्यान लगा रहे हो। जैसे लिवाइस एक कंपनी है, वो टेक्सटाइल सेक्टर में डील करती है, कपड़े बनाती है, जनरली फॉर्मल कैजुअल कपड़ों में ज्यादा डील करती है और, और वो उसी में ही डील कर रही है, तो उसमें रिस्क नहीं है ना। अब लेवाइस बोले कि मैं टेक्सटाइल के साथ साथ फर्नीचर में भी जाऊंगी, तो फर्नीचर में तो लॉस हो सकता है, नहीं हो सकता? यस, नए बिजनेस में लॉस हो सकता है, ठीक है। इसलिए हम कहते हैं कि stability strategy existing product market पे फोकस कर रहे हो तो उसमें रिस्क बहुत ही कम है। I hope guys आपको समझ में आ गया है, ठीक है। अच्छा नेक्स्ट बेटा देखो क्या लिखा हुआ है, while opting for this strategy the organization can concentrate on its resources and existing business products and market, thus leading to building of core competency. ये core sir if consumer taste change हो जाए तो रिस्क है ना, बिल, कंज्यूमर टेस्ट चेंज हो जाए तो हम, हमको भी फिर चेंज होना पड़ेगा, यदि हम उसी में रहे तो फिर तो रिस्क है ही है, ठीक है। फिर तो एक्सपांशन, तभी तो कहते हैं एक्सपांशन करना अच्छा माना जाता है, ठीक है। अब देखिए कोर कॉम्पिटेंसी तो आगे आएगा, एक बार यहां से सिर्फ ये पढ़ लो कि इसके अंदर बताओ क्या होता है।
जो कंपनी इस स्ट्रेटेजी को बताओ क्या करती है, फॉलो करती है, वो कंपनी क्या करती है, the organisation can concentrate on its resources and existing business products and market. मतलब जनरली वो पहला वाला पॉइंट ही है कि जो कंपनी के रिसोर्सेज होते हैं उनको मेनली किस पे लगाती है, वो एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट्स मार्केट बिजनेस पे ही लगाती है, न्यू बिजनेस में नहीं जाती है। कोर कॉम्पिटेंसी मैं आपको बता दूं बेटा क्या होता है, कोर कॉम्पिटेंस होती है, कोर का मतलब क्या होता है, कौन बताएगा मुझे बच्चा, what is the meaning of core, what is the meaning of core? Himanshi कह रहे हैं main, Anushka primary, Janvi important. हाँ वो मेन इंपॉर्टेंट बिल्कुल सही कर रहे हो। कोर कॉम्पिटेंसी मतलब आपकी यूनिक स्ट्रेंथ। अब आप एक बात बताओ, आप लंबे समय तक एक ही प्रोडक्ट में डील करोगे, एक ही बिजनेस में डील करोगे, तो आप में जो बात है वो शायद किसी और में नहीं होगा। जैसे हिंदुस्तान यूनिलीवर लिमिटेड के जो प्रोडक्ट्स हैं, Lux, Lifebuoy, Liril, Pears, Rexona, Wheel, Surf Excel, Lakme, Pond's, Fair and Lovely, in products में जो बात है वैसी बात शायद किसी और में नहीं है, क्योंकि लंबे समय से उसी बिजनेस में घुसा हुआ है, उसी प्रोडक्ट पे मार्केट पे फोकस कर रहा है, तो उसमें एक यूनिकनेस, बहुत जबरदस्त जो एक कॉम्पिटेंसी है, एक्सपर्टाइजेशन है, वो डेवलप हो गई बेटा। बिल्कुल सही करें, यूएसपी एक्सपर्टाइजेशन। चलिए ठीक है, अच्छा बेटा अब देखिए अगले पड़ाव पर चलते हैं अपन। आगे क्या लिखा हुआ है, नेक्स्ट डियर लिखा हुआ है, the firm with modest growth objective choose this strategy. ठीक है, देखिए एक तो होता है मॉडेस्ट ग्रोथ, मॉडेस्ट का मतलब होता है बेटा ठीक ठाक, मॉडेस्ट का मतलब होता है ठीक ठाक, ठीक है। आकांक्षा कह रहे हैं sir are you H U L manager? नहीं बेटा मैं एच यू एल का मार्केटिंग मैनेजर नहीं हूं, ठीक है, आप शायद गलत समझ रहे हैं, ठीक है, आप मुझे जो है वो तेल साबुन जो है वो बेचने वाला समझ रहे हैं, नहीं बेटा ऐसी बात नहीं है। The firm with modest growth objective choose this strategy. बेटा मॉडेस्ट का मतलब होता है ठीक ठाक। अच्छा आप एक बात बताओ, ठीक है बेटा, देखिए चलिए मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं। हाँ जी चलिए, सभी लोगों को दिख रहा होगा बेटा, आपके सामने आपकी स्क्रीन पर देखिए, गौर से देखिए बेटा, गौर से देखिए इस चेहरे को, ठीक है, क्या आपको इस व्यक्ति की आंखों में मॉडेस्ट ग्रोथ दिखाई देती है? गौर से देखिए बेटा इस चेहरे को, क्या आपको इसकी आंखों में मॉडेस्ट ग्रोथ दिखाई देती है, या ये बोलता है नहीं मुझे तो बहुत जबरदस्त ग्रोथ करनी है, मैं भारत का तो सबसे अमीर आदमी हूं, जब तक दुनिया का सबसे अमीर आदमी नहीं बन जाऊंगा मुझे चैन नहीं मिलेगा, ठीक है। हाँ सर, उस, इसको जबरदस्त एक्सट्रीम लेवल की इसको ग्रोथ चाहिए। तो आप बताओ जिस बंदे का ऑब्जेक्टिव बहुत ही एक्सट्रीम लेवल की ग्रोथ करना हो, क्या वो person stability strategy guys prefer करेगा या नहीं करेगा? हाँ जी, बिल्कुल नहीं करेगा। यानी बेटा बताओ कौन जिसका ऑब्जेक्टिव मॉडेस्ट ग्रोथ करना हो। मॉडेस्ट मतलब ठीक है, पिछली बार कितना प्रॉफिट था 10 करोड़, इस बार 11 करोड़ हो जाएगा, 10 करोड़ हो जाएगा। एग्जिस्टिंग बिजनेस को ही चलने दो, इसी में कुछ देखते रहो, इस प्रोडक्ट में मार्केट में कुछ नया आ रहा है क्या, तो वो अपडेट करते रहो। I hope guys आपको ये बात समझ में आ चुकी है कि जिन फर्म का ऑब्जेक्टिव मॉडेस्ट ग्रोथ करना हो, केवल वही फर्म ऑब्जेक्ट इस स्ट्रेटेजी को फॉलो करेंगी। हाँ सर, हमें बिल्कुल समझ में आ चुकी है, सारी कैरेक्टरिस्टिक्स समझ में आ चुकी है। बस सर अब आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, आपने जो थर्ड कैरेक्टरिस्टिक्स बोली थी मैं बाद में पढ़ाऊंगा, उसको आप जरा पढ़ा दीजिए। बेटा बिल्कुल हम आपसे अपना किया हुआ वादा तोड़ेंगे नहीं। आइए अपन इसको भी पढ़ते हैं, क्या लिखा हुआ है। Stability strategy does not involve a redefinition of the business of the corporation. Sir ये रीडेफिनेशन ऑफ बिजनेस क्या होता है? बेटा ध्यान रखना, जब कंपनी का पोर्टफोलियो चेंज हो जाता है, जब कंपनी का whenever the portfolio of company change then it is called the redefinition of business. Sir what is the meaning of portfolio? I think have you ever heard about the meaning of portfolio in the context of business? Portfolio आपने सुना है बिजनेस के कंटेक्स्ट में होता है। चलिए श्रेयांश कह रहे हैं यस। हाँ देखो पोर्टफोलियो क्या होता है, आप जित, जितने भी प्रोडक्ट्स में आप डील करते हो ना, उस सबका कॉम्बो पोर्टफोलियो होता है। जैसे आपको कोई बोले what is the portfolio of Maruti Suzuki, ठीक है, अच्छा ऐसा बोलते हैं what is the portfolio of MittalCommerceClasses, तो हम बोलेंगे CAFoundation, CA Intermediate and CAfinal. अच्छा इलेवन ट्वेल्थ भी है हमारे पोर्टफोलियो में, ठीक है। This is our portfolio and what is the portfolio of Maruti Suzuki sir? तो मारुति सुजुकी का पोर्टफोलियो ये रहा, ऑल्टो, बलेनो, ठीक है, और डिजायर, स्विफ्ट, सियाज, ब्रीजा, इग्निस, और कौन सा है, ओमनी, और कोई रह गया तो भाई ठीक है, ठीक है। So this is the portfolio of Maruti Suzuki. अब आप मुझे एक बात बताओ, स्टेबिलिटी स्ट्रेटेजी में क्या कंपनी कोई न्यू प्रोडक्ट अपने पोर्टफोलियो में ऐड करती है या एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट के साथ में ही कंटिन्यू करती है? सर कंपनी एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट के साथ में ही कंटिन्यू करती है। क्या किसी प्रोडक्ट को कंपनी रिट्रेंच करती है, हटाती है? नहीं, उसमें भी क्या करती है, इसमें लिखा हुआ है एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट पे, मार्केट पे फोकस करती है। सो, हम कह सकते हैं stability strategy does not involve the redefinition of business.
I hope guys आपको बात समझ में आ गई है बहुत ही अच्छे से। नाउ अब एक क्वेश्चन का आंसर मुझे दे दो आप सारे लोग, whether the expansion strategy involve the redefinition of business. क्या एक्सपांशन स्ट्रेटेजी में रीडेफिनेशन ऑफ बिजनेस इन्वॉल्व होगा या नहीं होगा? और डियर मैं आपको बता दूं, जब हम एक्सपांशन स्ट्रेटेजी का ये देखो कैरेक्टरिस्टिक्स पढ़ेंगे ना 4.7 पे, तो यहाँ पे आपको नजर आ जाएगा। कहाँ गया भाई, इसमें लिखा हुआ है, हाँ पहला ही कैरेक्टरिस्टिक्स है देखो ये expansion strategy involve redefinition of business, because इसमें न्यू प्रोडक्ट्स आ रहे हैं, पोर्टफोलियो आपका चेंज हो जा रहा है। I hope guys आपको फाइनली बात समझ में आ चुकी है। तो हम लोग तीन टॉपिक पढ़ चुके हैं स्टेबिलिटी स्ट्रेटेजी के, ठीक है। सारे सभी बच्चे हमारे साथ में कनेक्ट हैं, सभी हमको ध्यान से सुन रहे हैं, ऐसा हम उम्मीद करते हैं, ठीक है। चलिए तो बेटा सबसे पहले बताइए, नंबर वन हमने क्या पढ़ा था, what is the meaning of stability strategy. बताइए क्या था स्टेबिलिटी स्ट्रेटेजी में? When company only focus on its existing products, business markets and also focus on improving the functional efficiency, functional efficiency of products और business, then it is called as company is adopting the stability strategy. And हम एक करेक्ट इनकरेक्ट का क्वेश्चन पूछते हैं कि क्या stability strategy is do nothing strategy, answer is yes और नो। तो हम कहेंगे stability strategy is not a do nothing strategy, because माना कि कंपनी एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट्स बिजनेस पे फोकस करती है, but company continuously improve the functional efficiency of current products and business. जैसे आप आईफोन के केस में देख सकते हैं, होंडा एक्टिवा को आप देख सकते हैं, हिंदुस्तान यूनिलीवर लिमिटेड को देख सकते हैं। And what are the characteristics of stability strategy, तो दो पॉइंट्स तो वही लिखने हैं मीनिंग वाले, ठीक है, existing products, market, business, functional efficiency improve करना। थर्ड, ये सेफ्टी ओरिएंटेड है या नहीं है? बिल्कुल सेफ्टी ओरिएंटेड है। लेस रिस्की है या नहीं है? बिल्कुल लेस रिस्की है, ठीक है। अच्छा, इसके अंदर बताओ modest growth, those firm whose objective are modest growth will choose this strategy. Jin firms का ऑब्जेक्टिव क्या हो, मॉडेस्ट ग्रोथ हो। And stability strategy does not involve the redefinition of business, ठीक है। I hope guys आपको बात समझ में आ चुकी है। So these are some character, अच्छा these are some characteristics of stability strategy, ठीक है। सभी को हमारी बात समझ में आ चुकी है। अब एक बार सारे लोग कमेंट करके बता दें बातचीत आपको समझ में आ रही है या नहीं आ रही। सर एक बार रीडेफिनेशन वापस एक्सप्लेन कर दो। बेटा रीडेफिनेशन का मतलब है whenever a new product comes into the company then it is called as redefinition of business, because उससे पोर्टफोलियो चेंज हो जाता है। बट स्टेबिलिटी स्ट्रेटेजी में तो हम केवल एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट पे ही फोकस करते हैं ना, इसलिए वो बिजनेस का रीडेफिनेशन इन्वॉल्व नहीं होता है। चलिए सभी लोग कह रहे हैं यस सर ऑल क्लियर। चलिए यस सर समझ आ गया, प्रांजल बंसल कह रहे हैं। आइए अब अंतिम टॉपिक पढ़ते हैं भाई, अंतिम अपने कॉप। अब देखो सी वाला पॉइंट मैं लिखवाता तो फालतू में आपको लिखना भी पड़ता, और वैसे भी आज मुझे पता है सारे आलसी बच्चे हो आप, है ना, तो लिखने में वैसे भी जोर आता है आपको, तो जो चीजें अपन बुक से पढ़ सकते हैं वो हम बुक से पढ़ेंगे। सर हम आलसी बच्चे नहीं हैं, आप हमें आलसी नहीं कहोगे, हम तो बहुत ही एक्टिव बच्चे हैं। अच्छा चलो डी वाला पॉइंट पढ़ते हैं अपन, ठीक है। D last point stability strategy का वो है major reasons, major reasons of adopting, major reasons of adopting the stability strategy. What are the reasons of adopting stability strategy? अच्छा, इसको भी हम आईसीएआई के बुक से ही पढ़ेंगे। सर ये कौन से पेज पे है? ये उसी पेज पे है बेटा, आ, पेज नंबर 4.6 पे, ठीक है। उसके बाद में ग्रोथ एक्सपां-, एक्सपांशन शुरू हो जाएगा हमारा। एक, हाँ, इसको आप लिख लो, refer, refer page number 4.6 of ICAI module, ठीक है। आइए बच्चों चर्चा करते हैं इस पे, what are the major reasons for stability strategy. हाँ जी, सबसे पहला रीजन क्या है, नंबर 1 रीजन क्या है? A product has reached the maturity stage of product life cycle. Sir हमें तो बिल्कुल भी समझ में नहीं आया ये क्या लिखा हुआ है, product life cycle maturity stage. ऐसा बोलते हैं स्टेबिलिटी स्ट्रेटेजी यूज करने का जो सबसे पहला रीजन है कि कंपनी का डियर जो प्रोडक्ट है वो कहां पर पहुंच चुका है, वो प्रोडक्ट लाइफ साइकिल। हाँ जी बच्चों, प्रोडक्ट लाइफ साइकिल के, ठीक है। चलिए नमन करें, यस सर आप हमें समझ सकते हो। हाँ बेटा, a product has reached the maturity stage of product life cycle. बेटा अपन चैप्टर 2 में पढ़ेंगे, एक पीएलसी आएगा, प्रोडक्ट लाइफ साइकिल, ठीक है, प्रोडक्ट लाइफ साइकिल। अब देखो मैं एक बार आपको चलो ओपन करके दिखाई देता हूं चैप्टर 2, चलो मैं आपको ओपन करके दिखाई देता हूं भाई। प्रोडक्ट लाइफ साइकिल क्या होता है। हाँ जी गाइस, प्रोडक्ट लाइफ साइकिल आप देखो, मैं आपके सामने प्रोडक्ट लाइफ साइकिल जो हम चैप्टर 2 में पढ़ेंगे वो एक बार आपको दिखा देता हूं ता-, ताकि आपको आइडिया लग जाए कि पीएलसी इसको शॉर्ट में कहते हैं, प्रोडक्ट लाइफ साइकिल क्या होता है।
हाँ बेटा ये रहा, देखो आपके सामने आपकी स्क्रीन पर दिख गया आपको प्रोडक्ट लाइफ साइकिल। देखो मैंने ये ओपन कर दिया, ये रहा प्रोडक्ट लाइफ साइकिल, ठीक है, ये रहा हमारा product life cycle. Product life cycle देखो बेटा क्या होता है, ऐसा है कि जैसे जैसे टाइम बढ़ता है वैसे वैसे कंपनी के प्रोडक्ट की सेल पे क्या इंपैक्ट पड़ता है। जैसे सबसे पहले शुरू में देखो फेज, चार फेज होते हैं एक प्रोडक्ट में। सबसे पहला फेज होता है इंट्रोडक्शन। देखो इंट्रोडक्शन, ठीक है, इंट्रोडक्शन का मतलब होता है प्रोडक्ट नया नया मार्केट में आया है। अभी 1990 के टाइम पे आपको पता है कलर टेलीविजन आए थे मार्केट में। Colour television, I am not talking about LED और एलसीडी, वो कैथोड रे ट्यूब वाले सीआरटी वाले आते हैं ना पीछे भोंपू से निकले हुए, उनकी बात कर रहा हूं मैं। कलर टेलीविजन में आए थे वो, तो उस टाइम तो सेल कमी होगी। फिर ग्रोथ का फेज आता है, मतलब सेल एकदम रैपिडली इंक्रीज होती है उनका, ठीक है, क्योंकि हर आदमी फिर कलर टेलीविजन ही लेके आने लग जाता है। उसके बाद में क्या होता है बेटा, एक लेवल पे जाके प्रोडक्ट का मैच्योरिटी स्टेज आ जाता है, क्योंकि न्यू टेक्नोलॉजी वाले प्रोडक्ट आना शुरू हो जाते हैं तो वो उस प्रोडक्ट का सेल कांस्टेंट हो जाता है पुराने वाले प्रोडक्ट का, और फिर पूरी तरह से न्यू टेक्नोलॉजी वाले प्रोडक्ट मार्केट में छा जाते हैं, तो वो पुराने टेक्नोलॉजी वाले प्रोडक्ट डिक्लाइन हो जाते हैं। तो अब आप मुझे बताओ, यदि किसी कम, कोई कंपनी मैच्योरिटी स्टेज पे पहुंच चुकी, अभी बताओ क्या है ग्रोथ का पॉसिबिलिटी, अभी ग्रोथ स्टेज में है तब तो बताओ क्या करेंगे अपन, कंपनी ग्रोविंग स्टेज में है तब तो अरे भाई और प्रोडक्ट आने दो, और प्रोडक्ट पोर्टफोलियो में ऐड करो, लेकिन अब ज्यादा उस सेक्टर में जान बची नहीं है तो आप क्या करो फिर, अब नया कुछ मत लेके आओ सेक्टर में, आप जो है वो एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट बिजनेस पे ही फोकस करो। समझ में आ गया? मतलब जब ग्रोथ का फेज है उस इंडस्ट्री में हमें लगता है तब तो हम नई नई चीजों में दिमाग लगाएंगे, ठीक है, लेकिन जब हमने मैक्सिमम लेवल रीच कर लिया, उससे ज्यादा पोटेंशियल नहीं है अब उस इंडस्ट्री में, ठीक है, तो फिर हम स्टेबिलिटी स्ट्रेटेजी के भाई एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट्स पे ध्यान लगाओ, नया प्रोडक्ट लाने से कोई फायदा नहीं है इस इंडस्ट्री में। I hope guys आपको बात समझ में आ चुकी है। सबसे पहला जो रीजन है स्टेबिलिटी स्ट्रेटेजी यूज करने का वो है एक प्रोडक्ट जो यदि मान लीजिए कंपनी का product, product life cycle maturity stage पे पहुंच चुका है। अच्छा, सेकंड देखो क्या लिखा हुआ है, the staff feels comfortable with the status quo as it involve less changes and less risk. अब आपको पता ही है, ऑब्वियस सी बात है, स्टेबिलिटी स्ट्रेटेजी यूज करने का जो सबसे टॉप मोस्ट रीजन होता है कि लोगों को बताओ क्या है, धंधे में कुछ लोग ऐसे होते हैं जो डरते हैं, ठीक है, उनको रिस्क नहीं लेना, उनको चेंजेस नहीं करने हैं ज्यादा, तो ये भी एक रीजन होता है। चलो थर्ड है, it is, it is opted when environment in which an organisation is operating is relatively stable. Environment बहुत स्टेबल है बेटा, कुछ एनवायरनमेंट बहुत तेजी से चेंज होते हैं। जैसे मैं आपको बताऊं, स्मार्टफोन का जो एनवायरनमेंट है, ठीक है, वो बहुत ही फास्ट तरीके से चेंज होता है, ठीक है। आए दिन आपको पता है नई टेक्नोलॉजी, नई टेक्नोलॉजी के बताओ स्मार्टफोन आते रहते हैं। अभी आपके पास जो हैंडसेट है, आप एक साल बाद में जाओगे तो बोलोगे कंपनी ने बनाना ही बंद कर दिया, है ही नहीं, कुछ नई टेक्नोलॉजी के प्रोडक्ट आ गए, एकदम ही नए प्रोडक्ट आ गए, नए वर्जन आ गए।
तो वहां पर मार्केट एकदम कंटिन्यूअस चेंज हो रहा है, तो हमें नए प्रोडक्ट लाने ही पड़ेंगे। बट जहां पे बताओ मार्केट क्या स्टेबल है, अभी जैसे हिंदुस्तान यूनिलीवर लिमिटेड है, लक्स, लाइफबॉय, लिरिल, पियर्स इतने सालों से चल रहे हैं। ऐसा है क्या मतलब कि साबुन की जगह मतलब कुछ और लगा लें अपन? हाँ ठीक है, वो बॉडी वॉश आते हैं, वो एक अलग बात है, बट जनरली स्टेबल है या नहीं उसका मार्केट कंटिन्यूअसली? ऐसा नहीं है ना प्रोडक्ट चेंज होते रहते हैं फ्रीक्वेंटली। तो वहां पे हम वो this is the reason of opting the stability strategy. अच्छा नेक्स्ट है where it is not advisable to expand as it may be perceived as threatening. Obvious सी बात है कि एक्सपांशन करना थ्रेटनिंग होता है, इसलिए भी लोग स्टेबिलिटी स्ट्रेटेजी यूज करते हैं। सेकंड और फोर्थ को आप मर्ज कर सकते हैं। And then after rapid expansion a firm might want to stabilize and consolidate itself. जैसे अभी ग्रोथ जितना हो रहा था तो कर दिया, अभी रैपिड एक्सपांशन हो गया, अब और पॉसिबिलिटी नहीं बची, फर्म का को फर्म को ऐसा महसूस होता है कि अब स्टेबलाइज हो जाना चाहिए, तो ये भी एक रीजन रहता है। I hope guys आपको बात समझ। अब देखो मेजर रीजंस और कैरेक्टरिस्टिक्स को मिक्स, मिक्स मत कर देना। जैसे the firm with modest growth objective choose this strategy, ठीक है, ये कैरेक्टरिस्टिक्स में जाएगा, रीजन आपके अलग है। अब रीजन टेक्निकली आप समझ सकते हो, this is the reason. Ashutosh बोल रहे हैं फर्स्ट पॉइंट, फर्स्ट पॉइंट बताया ना बेटा, मैच्योरिटी स्टेज पर आ गया आपका प्रोडक्ट, मैच्योरिटी के बाद डिक्लाइन होता है। तो भाई अब जो जिस सेगमेंट में आप डील कर रहे हो वो डिक्लाइन होने वाला है, तो उसमें कोई नया प्रोडक्ट लाके मतलब नहीं है, ठीक है, तो इसलिए एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट के साथ कंटिन्यू रहो आप। स्टेटस क्यो का मतलब होता है जो आपका स्टेटस है उसको मेंटेन करना, आपकी पोजीशन को मेंटेन करना बेटा। अनुष्का जी पूछ रहे हैं स्टेटस क्यो का मतलब क्या होता है। हाँ जी बच्चों, these are the reasons for stability strategy. और इसी के साथ देखो स्टेबिलिटी स्ट्रेटेजी हम कंप्लीट कर चुके हैं। अब स्टेबिलिटी, ये इन्होंने चार्ट बना रखा है, इस, इस सब का मतलब है। अभी यहां से स्टार्ट हुआ था ये स्टेबिलिटी स्ट्रेटजी, यहां से लेके कहां तक बेटा, ये इसका मीनिंग था। और एक वो करेक्ट इनकरेक्ट का आता है, फिर कैरेक्टरिस्टिक्स और मेजर रीजंस है। तो अब एक बार आप आईसीएआई की बुक से भी देख लो और सारे लोग बताओ भाई कैसा लगा आपको एसएम का पहला लेक्चर पढ़ के। हाँ भाई ऐसा, चलिए हर्षित बोल रहे हैं मजा आ गया सर, अनुकृति कह रहे हैं मस्त, आनंद आ गया, इंटरेस्टिंग इंटरेस्टिंग है सर, अच्छा है सर, गुड, गजब सर, यस सर अच्छा है, धांसू मजा आ गया सर। सर सारे ऐसे ही हैं या शुरू का सिंपल है? नहीं बेटा सारा ही चैप्टर ऐसा, आगे तो और अच्छे अच्छे चीजें आएंगी, ठीक है। जोरदार मस्त है सर जी, अच्छा है सर। सर रजिस्टर मोटा बनाना, बनाना था या पतला? प्रांजल बोल रहे तुम मीडियम साइज का बना लो, ठीक है। चलिए कीर्ति पोदार कह रही हैं अच्छा है सर। चलिए नाइस सेशन। अच्छा पंकज कह रहे हैं डेड बॉडी में जान डाल दी।
क्या बात है, धांसू धांसू रिप्लाई दे रहे हैं सर, उंदा श्रेयांश कह रहे हैं, रिमझिम कह रहे हैं thanks sir. तो I hope सारे लोगों को मजा आया होगा। सर एसएम में कंप्लीट थ्योरी है क्या? हाँ बेटा कंप्लीट थ्योरी है, ठीक है, बट ऐसा नहीं है आपको हम बिल्कुल भी बोर नहीं होने देंगे, ठीक है। और बिल्कुल आईसीआई के मॉड्यूल का अपने को रेफरेंस लेना पड़ेगा, because देखो क्या है, इस आप भी समझते हो कि सर एक बार स्क्रीन दिखा दो, स्क्रीन ही दिख रहा है ना बेटा, स्क्रीन शेयर हो रखा है देखो। प्रांजल कह रहे हैं सर टोटली सर सब समझ में आया, रोहन कह रहे हैं लाजवाब। चलिए बेटा आपने हमारा हौसला अफजाई किया, आपने बहुमूल्य कमेंट्स देकर हमें बहुत ही अच्छा लगा हमें। वर्ड सेम टू सेम जाना चाहिए बेटा, देखो सेम टू सेम जनरली कोई नहीं लिख सकता, अभी कोशिश करना कि लगभग लगभग ऐसा लिख सकें। मैं आपको एक चीज बताता हूं, जैसे आप मेरी बात समझना बेटा, CA के अंदर इंटर लेवल पे आपको पता है हंड्रेड में से आपका यदि मान लो सेवेंटी फाइव परसेंट मार्क्स आ जाता है तो रैंक आ जाती है, आपको सबको पता है ये चीज। अभी सेवेंटी फाइव का मतलब क्या हुआ, ऑब्वियस सी बात है एटी फाइव प्रैक्टिकल और सिक्सटी फाइव थ्योरेटिकल, तो उसमें तो हम टॉप में पहुंच जाते हैं सिक्सटी फाइव में। वो सिक्सटी फाइव ही आते हैं टॉपर लोगों की, क्यों? क्योंकि ऑब्वियस सी बात है कि भाई बहुत बड़ा सिलेबस है, कई बार सारी चीजें याद नहीं रहती, तो अपने को बेस्ट टू बेस्ट पढ़ना है, ठीक है, इस तरह से अपने को पढ़ना है। चलिए गाइज अब आपके कोई डाउट हैं तो आप पूछ सकते हैं, ठीक है। हाँ फर्स्ट एंड फिफ्थ लगभग सेम ही है। हाँ बेटा हिमांशी कह रही है सर नो डाउट thanks, क्योंकि आज हमारा पहला लेक्चर था तो हम ज़्यादा कुछ नहीं पढ़ाएंगे आपको, थोड़ा बहुत ही आपको पढ़ाया है। चलिए प्रांजल कह रहे हैं thank you sir bye, सभी लोग thank you bye कह रहे हैं, यस सर नो डाउट। तीन बज के देखो तिरपन मिनट, थ्री फिफ्टी थ्री हो चुके हैं घड़ी में टाइम। मेरे हिसाब से आपकी शायद और क्लास भी रही होगी, तो आप बोलेंगे सर पाँच छः मिनट का गैप हो जाए तो अच्छा है क्लास में। चलिए तो बेटा इसी तरह से सात बजे तक है अच्छा क्लास, तब तो ठीक है, बीच में हल्का फुल्का ब्रेक बनना चाहिए हर चैप्टर के बीच में। कॉस्टिंग की है सर क्लास। चलिए हाँ जी बेटा, तो हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, और हम आपसे कल मुलाकात करेंगे ठीक तीन बजे। तब तक के लिए आप सभी लोगों को okay, thank you, bye bye.